सब्सक्राइब कर लें टेक्टू ग्लाइड चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ऐसी और वीडियो सबसे पहले देखें नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल टेक्टू ग्लाइड में और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ MI की Music Settings के बारे में जो Music Settings करने के बाद आप बहुत ही एक Awesome सा Music सुन सकते हैं और इन Settings को करने के बाद आपको काफी हद तक Base भी अच्छा मिलने लगेगा और जो आपकी Overall Music की Quality होगी वो बहुत जादा सुदर जाएगी और आपको मज़ा आएगा Music सुनने में तो चलिए दोस्तों बात करते हैं Music Settings के बारे में और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर देना शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना मेरे YouTube चैनल को तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं इस वीडियो को अधि दोस्तों इन सेइटिंग्स को करने के लिए आपको सबसे पहले Music में जाना है Music में जाने के बाद आपको three dots दिख रहे हैं उन पर क्लिक करना है उसके बाद आपको settings में जाना है और सेटिंग्स में जाने के बाद आपको एडवांस सेटिंग में जाना है यहां जाने के बाद आप यह सिलीप टाइमर कम या ज्यादा कर सकते हैं अपनी म्यूजिक के साब से और फिर आप हेडफोन सेटिंग्स के अंदर जाना है आपको हेडफोन सेटिंग्स के अंदर जाक कि आप किस बटन को किस जगह आजाइन कर सकते हैं और यह आपको ऑप्शन दिया हुआ है कि आप कौन सा भी मोड लगा के जैसे जैज, इलेक्ट्रोनिक, रॉक कुछ भी आप लगा के म्यूजिक को एंजॉय कर सकते हैं आप कस्टम सेटिंग्स भी कर सकते हैं हर मोड के अंदर देखें जैसे एक मोड यह रॉक को लगाया गया उसके बाद में इसके अंदर मैंने कस्टम सेटिंग्स की हुई है दोस्तों यह सेटिंग्स काफी अच्छी हैं और यह आप देख सकते हैं मेरा खुद का कस्टम सेटिंग्स था और दोस्तों यहाँ पर आप जाकर काफी सार मोट्स दिए हुआ है आपको in आइंचर म्यूजिक के लिए वाप इसमें्स को सकते हैं और अच्छे से प्र defenses ली आपको बता हूं मैं अपना कुछ करता हूं कर csakता हूं और यूथ मोड्र के अंदर आप अच्छा outta music सुन सकते हैं और किस बेस्ट की यूजिक कहुंगा किस लेंद की फाइल आपको रखनी है और भी कई सारी सेटिंग्स है जिने करके आप म्यूजिक का बहुत अच्छा मज़ा ले सकते हैं इस MI अच्छा ऑसम म्यूजिक मुझे सुनने को मिला था दोस्तों मैं आपको बताता हूं एम आई जो बैसे की यह फोन से उनका बहुत अच्छा फीचर जो उनमें कॉल रिसीविंग का जो बटन है आप उससे म्यूजिक को चेंज भी कर सकते हैं और रोक भी सकते हैं जब आप उस को दो बार प्रेस करेंगे तो आपका म्यूजिक चेंज हो जाएगा और यह आप करके देखिए बहुत ही अच्छा फीचर लगा मुझे तो यह इसलिए मैंने आपको बताया तो दोस्तों उमीद है आपको यह सेटिंग्स करने के बाद एक अच्छा म्यूजिक सुनने को मिल हुआ है